Friends good morning. Pangi valley की सुबह इतनी खूबसूरत हुई है कि मैं क्या बताऊं। तो दोस्तों फ़िलहाल मैं अभी Chamba में हूं और Chamba का Pangi Valley, तो जो मेन Chamba है टाउन, वहां से लगभग हम लोग छः सात घंटे की ड्राइव पे हैं और ये जगह है Pangi Valley. तो इसका जो डिस्टेंस है Chamba से that is 180 kilometre from Chamba. तो लगभग छः सात घंटे तो लग ही जाते हैं। साच पास से क्रॉस करते हुए आप Pangi Valley आ सकते हैं। और एक ये बहुत ही ठंडा इलाका है, बहुत ठंडा मतलब लिटरली बहुत ठंडा। लेकिन अभी आपको बहुत कुछ यहाँ पे सब कुछ क्लियर दिख रहा होगा क्योंकि ये यहाँ पे अक्टूबर फर्स्ट वीक का टाइम है। अक्टूबर फर्स्ट वीक में जस्ट अभी आठ दस दिन पहले यहाँ पे थोड़ी सी एक बोल सकते हैं एक आधा इंच का स्नोफॉल हुआ था और आगे आने वाले टाइम पे अब दो चार पाँच दस दिन में कभी भी स्नोफॉल हो सकता है। और लगभग इस टाइम से लेके अगर हम बात करें लगभग अप्रैल तक, तो यहाँ पे बर्फ़ होती है लगभग चार से पाँच फुट, इतनी इतनी हाइट, मतलब मेरे कंधे की हाइट के बराबर यहाँ पे स्नोफॉल मिलेगी लगातार। रास्ते बड़ी मुश्किल से साफ़ होते हैं इन सब जगहों पे। और ये इतना बोल सकते हैं इंटीरियर इलाका है, इतना इंटीरियर इलाका है कि यहाँ पे आ, मतलब रास्ते तो है नहीं। आप देख ही रहे हैं मैं कैसे अभी रास्ते वगैरह पे जो है यहाँ पे ऐसे ही रास्ते मिलते हैं थ्रू आउट इस वैली। और ये लगभग ऐसा नहीं कि ये थोड़ी दूरी के लिए ऐसा रास्ता है, ऐसे रास्ते वगैरह कम से कम यहाँ पचास किलोमीटर साठ किलोमीटर तक ऐसे ही रास्ते मिलते हैं। तो बेसिकली हम लोग जो आए हैं वो उदयपुर से होते हुए, उदयपुर लाहौल से होते हुए हम लोग Pangi Valley Chamba में आए हैं। तो सोचा मैंने आपको यहाँ का ज़रा एक ये दृश्य दिखा दूँ मैं, कैसा होता है Pangi Valley और यहाँ की स्पेशलिटी क्या है तो भी मैं बता दूँ। अब यहाँ रास्ते पे ना पानी वगैरह बहुत है <laughs> तो मैं थोड़ा सा वो मिट्टी के ढेर पे चढ़ते हुए आया। तो ऐसे ही यहाँ पे मिट्टी के रास्ते वगैरह हैं, जितना भी मैंने ट्रैवल किया है। तो Pangi Valley एक कोई पार्टिकुलर कोई जगह नहीं है कि एक कोई एक जगह है Pangi Valley हो गया। ये एक ट्रेन है, एक लोकेलिटी है। इसमें लगभग दस से बारह कम से कम, शायद इससे भी ज़्यादा गांव हो सकते हैं। दस से बारह गांव का नाम तो मैंने सुने हैं। तो जो तो तो ये जो जगह है जहाँ पे भी मैं हूँ, इस जगह को बोलते हैं साली। तो यहाँ पे मेरा फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का गेस्ट हाउस भी है। गेस्ट हाउस कैसा है मैं थोड़ा सा आपको दिखा दूँगा, लेकिन थोड़ा सा ये साली गांव पे एक नज़र डालते हैं। यहाँ पे मैं आपको वो दिखाऊंगा। इससे आगे जाएंगे तीन किलोमीटर आगे तो मिलने वाला है हमें आ, सेचू, सेचू गांव मिलने वाला है। इसके पहले जो आया था वो आया था साच विलेज, साच गांव आया था, फिर फिंडरू आया था। तो और भी काफ़ी गांव वगैरह हैं यहाँ पे। अब सबके नाम याद करना तो थोड़े से मुश्किल है, लेकिन यहाँ पे दस बारह गांव तो हैं जो मैंने सुने हैं। और भी कुछ हो सकते हैं गांव वगैरह, क्योंकि ये ट्रेन काफ़ी बड़ा है, ये इतना छोटा ट्रेन नहीं है।
तो अभी मैं जिन रास्तों पे चल रहा हूँ एग्जैक्टली यहाँ पे ऐसे ही रास्ते होते हैं। लेकिन सबसे बड़ा कमाल ये है हिमाचल प्रदेश में एचआरटीसी की जो बस है, हिमाचल रोड ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन की बस, वो इस रास्ते पे आती है। जी हाँ, बिल्कुल लास्ट गांव तक भी जाती है। तो ये स्पेशलिटी है हिमाचल की हर एक इंटीरियर की कि वहाँ एचआरटीसी वालों ने अपनी सुविधा प्रदान की है। तो that is the great. तो थोड़ा सा मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ का व्यू। अब जैसे यहाँ का देखेंगे साहली वगैरह, तो देखिए ये गांव वगैरह है यहाँ पे, और यहाँ पे दस बारह घर वगैरह हो जाए तो वही गांव हो जाता है। कहीं पच्चीस तीस पचास भी घर हो सकते हैं, बट दस बारह भी अगर होते हैं तो वो उसको गांव वगैरह बोल देते हैं और उनका अलग पंचायत हो जाता है। अब ये सामने का देखिए, ये जो स्कूल है ये राजकीय राजकीय उच्च विद्यालय साली Pangi Himachal Pradesh. तो ये हाई स्कूल है, हाई स्कूल की सुविधा गवर्नमेंट ने प्रदान की हुई है, ठीक है। वहाँ मेरा वो गेस्ट हाउस है जहाँ से मैं अभी आया हूँ ये चलते हुए। और यहाँ की अगर मैं दिखाऊँ आपको चारों ओर, तो ये दुर्गम पहाड़ियाँ आपको मिलने वाली है। ये देखिए ये सामने। और दोस्तों इन दुर्गम पहाड़ियों में आपको ऐसे ऐसे एंडेंजर्ड स्पेसीज मिलते हैं, जैसे कि on the verge of instinct, जो विलुप्त होने वाले प्राणियों में स्नो लेपर्ड वगैरह भी है। इन्हीं पहाड़ियों में इस बीच में यहाँ पे दरिया आता है गांव के उधर, थोड़ी सी आवाज़ भी आ रही है वो नदियों की। और यहाँ से ये ऊपर के एरिया में यहाँ पे आपको स्नो लेपर्ड मिल जाएंगे, आइबेक्स वगैरह तो कहीं भी मिल जाते हैं, लेकिन मैं लगता हूँ सुबह से ही यहाँ पे घात लगा के बैठा था, मुझे मिला नहीं है। तो I am little bit unfortunate. ये इस पे भी मिल जाते हैं, ये जंप वम्प करते हुए आइबेक्स स्टैग जो हिरण है वो थोड़े से उनके सींग निकले हुए होते हैं, तो ऐसा है। बट जो स्नो लेपर्ड वगैरह है वो वहाँ पे उन सब एरियाज में पाए जाते हैं। हाइट पे ज़्यादा होते हैं। जब स्नो पड़ती है टॉप के ऊपर, टॉप के ऊपर जब स्नो पड़ेगी तो थोड़े से नीचे आते हैं अपने शिकार के लिए। तो देख सकते हैं यहाँ पे कितना घना जंगल है, और ऐसा लगभग हमने यहाँ पे चालीस किलोमीटर तक ऐसा ही देखा है। जो हमने स्टार्ट किया था वहाँ पे पुर्थी गांव से आगे बिल्कुल कच्ची सड़क थी वो Pangi Valley के लिए, तो वहाँ का ये ट्रेन थोड़ा सा अलग हो गया था, कच्ची और बिल्कुल ही खड़ी पहाड़ियों वाला आ, ये गांव वगैरह है, ये घाटी है, और इस पूरे घाटी को मिला जुला के फिर Pangi Valley बोला जाता है। तो इसकी स्पेशलिटी जो है यहाँ की, अगर मैं क्रॉप में बोलूँ तो यहाँ पे बाकी सब चीज़ें तो लोग उगाते ही हैं अनाज में, मेनली जो है यहाँ पे एक हैजलनट, हैजलनट और अखरोट, वॉलनट, इन दोनों की खेती की जाती है ऐसी जगहों पे, काफ़ी फेमस भी है वो।
बट प्राइसेस मैंने पूछे तो hazelnut was two thousand rupees per kilogram and walnut तो वही नॉर्मल आपके वन थाउजेंड पर किलोग्राम मिल जाते हैं। तो ये स्पेशलिटी है, वहाँ सामने स्नो पिक्स वगैरह है। तो ये वाला, ये पहाड़ी, इसी पहाड़ी के उधर पीछे की ओर साच पास वगैरह है जो यहाँ से फिफ्टी टू सिक्सटी किलोमीटर्स है, फिर वो Chamba पहुँच जाते हैं हम उधर से होके। तो यहाँ पे अगर विंटर्स में बात करें तो ये वाला एरिया, यहाँ से ये हाफ बिल्कुल ही आपके स्नो में होंगे, मोटे वाले स्नो जो लगभग जुलाई तक दिखते हैं वो स्नो। और इन सब एरियाज में जो है चार से पाँच महीने लगभग मार्च पूरे तक मिल जाएंगे, अप्रैल फर्स्ट वीक तक जाके मेल्ट होता है इन सब एरियाज में। आपको Pangi Valley आना हो तो आपको इंडियाज मोस्ट डेंजरस रोड्स के थ्रू ही आना पड़ेगा। भयानक डेंजरस रोड्स आपको मिलने वाले हैं। आप Chamba से साच पास होके आएँ या फिर आप उदयपुर से आप तिंदी और पुर्थी होकर आए, आपको मिलने वाला है ऐसा ही कुछ रास्तों पे नज़ारे कि आप तीन तीन दिन चार चार दिन तक आपको वेट करना पड़ सकता है, रास्तों में आप फंस सकते हैं। इधर बारिश भी कम होती है इन सब जगहों पे, लेकिन अगर कहीं बारिश हो तो आप भूल के भी मत चलिए क्योंकि तब तो लैंडस्लाइड होते ही होते हैं। लेकिन यहाँ पे कुदरत का कुछ है कि यहाँ पे रेनफॉल कम होते हैं और स्नो ज़्यादा होती है, तो स्नो से आपके रास्ते जो हैं वो फिसलन भरी हो सकती है, इसलिए बंद हो जाते हैं। लेकिन ये ऐसे स्नो से लैंडस्लाइड नहीं होती है। तो ये सब चीज़ें हैं जो हम लोग ये पांगी के बारे में स्पेशल रूप से हमें जानना चाहिए। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये देखिए सामने ये एप्पल ट्री दिख रहे हैं हमें। तो एप्पल यहाँ पे होते हैं बट बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं। टिल उदयपुर लाहौल लाहौल एरिया तक एप्पल काफ़ी था, बट पांगी में अगर आप आएंगे तो यहाँ पे आपको इतने एप्पल के ट्रीज़ वगैरह नहीं मिलने वाले हैं। हाँ, ये कोनीफेरस और सुंदर सुंदर जो देवदार के ट्रीज़ हैं ये हमें यहाँ पे ज़रूर मिल जाते हैं। तो हम बहुत ऊंचे तो नहीं हैं, लेकिन यहाँ पे ये प्रदेश ठंडे के लिए ही जाना जाता है, अपनी फ्रीजिंग टेम्परेचर के लिए जाना जाता है। और विंटर्स में तो आप समझ लीजिए कि यहाँ पे आना कितना मुश्किल होता होगा। एक चीज़ मुझे ये समझ में नहीं आई कि आज से पचास साल पहले तो रास्ते नहीं रहे होंगे ये, फिर भी इतने गांव इतने बीहड़ में कैसे लोग रह सकते हैं। मतलब ये कुदरत का करिश्मा बोले या भगवान का, मतलब ये भगवान की इच्छा बोले कि लोग ऐसी जगह भी रह पाते हैं जहाँ पे उस समय तो ना रास्ते होंगे ना कुछ होंगे। और भाई साहब ये यहाँ पे पहुँचना तो अपने आप में ही एक जो है ना, बिना रास्तों के तो कोई कैसे पहुँच सकता है, कोई कैसे रहेगा यहाँ पे पचास साल पहले, सौ साल पहले यहाँ पे, जहाँ से दुनिया से कोई मतलब यहाँ पे कोई कुछ कनेक्शन ही ना हो, बिल्कुल ही अलग सा दुनिया यहाँ पे बोल सकते हैं। आप ऐसे भी आएंगे इन रास्तों से, अपनी गाड़ियों से आएंगी, बड़ी बड़ी गाड़ियों से, तब भी आपको लगेगा कि ऐसे लोग यहाँ पे डिस्कनेक्टेड रहते हुए भी कैसे यहाँ पे रहते हैं, सबसे बड़ी चीज़ है। और नेटवर्क की बात कर लेता हूँ मैं, तो यहाँ पे आपको बी एस एन एल का नेटवर्क मिल जाएगा, जियो का नेटवर्क भी थोड़ा बहुत चल रहा है, लेकिन एयरटेल तो बिल्कुल ही फ्लॉप है। तो आप जब भी Pangi Valley के अगर प्रोग्राम बनाते हैं तो आपने बी एस एन एल लेके आना है, उसमें थोड़ा बहुत इंटरनेट भी चलेगा आपका, टू जी वगैरह तक पकड़ लेता है। और जो एयरटेल है बिल्कुल ज़ीरो फ्लॉप, मोबाइल आपका डमी बन जाएगा। और जियो में आपका थोड़ा सा आपका बात वगैरह चीज़ कर सकते हैं, थोड़े अपने रेस्ट हाउस और घरों से बाहर निकल के, जहाँ भी आप रह रहे हो होम स्टे वगैरह में, तो वहाँ से निकल के आप बातचीत कर सकते हैं। तो ये चीज़ें हैं। अब मैं थोड़ा आपको लेके चलता हूँ, थोड़ा सा अपना ये जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का वो जगह है मैं आपको दिखा देता हूँ कहाँ पे मैं रुका हुआ हूँ। ये तो वो हाई स्कूल है जो मैं आपको दिखा रहा था, वहाँ से वहाँ रहा मेरा रेस्ट हाउस। और ये है नेचुरल वाटर सोर्स, ये लगातार यहाँ पे गिरता रहता है। अगर आपने जितना यूज़ करना है आप कर लीजिए, अदरवाइज़ ये वेस्ट ही होता रहता है ये। तो ये ऐसे ही रहता है, ये सालों भर सड़क पे पानी ऐसे ही रहेगा, केवल विंटर्स में जम जाता है। आइए मैं आपको गेस्ट हाउस की ओर लेके चलता हूँ। गाड़ी भी धुल गई है हमारी, बिल्कुल साफ़ सुथरा हो गई है। ये देखिए अभी नेचुरल रिसोर्सेस हैं ये वाटर के, तो या तो आप इसे यूज़ कीजिए या फिर ये वेस्ट होता रहेगा। तो ये एक छोटा सा कैंपस फॉरेस्ट रेस्ट हाउस का। एक बार मैं आपको थोड़ा यहाँ से व्यू दिखाता हूँ, बहुत ही शानदार व्यू। सामने की ओर देखेंगे तो बिल्कुल ही ब्लू स्काई के साथ अच्छे नज़ारे आ रहे हैं दिखने में। यहाँ से जस्ट ऊपर ये खड़ी पहाड़ियाँ, कभी-कभी तो डर भी लगता है कहीं ये पत्थर वगैरह कुछ टूट के गिरा तो रेस्ट हाउस को नुकसान वगैरह हो सकता है। तब मैं थोड़ा आपको यहाँ पे ये अपना रूम दिखा देता हूँ। ये इनका ये वीआईपी रूम है, तो ये आपको बुक कराने वगैरह पड़ते हैं, आपको किसी लिंक के थ्रू आप गेस्ट हाउस को बुक करवा सकते हैं। ऐसे नॉर्मली ये कॉमर्शियल ऑपरेशन में नहीं होता है। बाथरूम वगैरह भी काफ़ी बड़े हैं इनके। नॉर्मली यहाँ पे डिपार्टमेंटल जो आते हैं यहाँ के गेस्ट, उनके लिए जगह रखी हुई है। यहाँ पे ड्राइंग रूम भी है, तो यहाँ पे आप खाना पीना भी कर सकते हैं। डाइनिंग टेबल के तौर पे भी ये जगह यूज हो जाती है। दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे नए वीडियोस के लिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Till then take care and जय हिंद फ्रेंड्स।